बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इस वक्त कराची प्रेस क्लब के बाहर मौजूद हैं। दुआ ज़हरा के वालिद साहब ने आज ऐलान किया था कि कराची प्रेस क्लब के बाहर अपना पुरअमन प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराएंगे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और यहाँ पर प्ले कार्ड लेकर सब लोग खड़े हैं। अहले इलाका भी हैं, कराची के लोग आए हुए हैं, सिविल सोसाइटी के लोग आए हुए हैं। उधर एक रश लगा हुआ है। क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मेरे साथ जो जुल्म हुआ है, मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील करता हूँ कि इसके ऊपर एक एक्शन लिया जाए। मैंने एक एफिडेविट भी उनके नाम जमा करवाई थी और मैं बार बार उनसे अपील करता रहा हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने एक्शन नहीं लिया था। अब अगर अब भी वो एक्शन नहीं लेंगे तो फिर मेरा सवाल है जी, पाकिस्तान के अंदर मैं कहाँ जाऊँ, किसके आगे फरियाद करूँ? मैं अपने तमाम डॉक्यूमेंटेशन जो मैंने बनाई हुई है, मैं इसको क्या आग लगा दूँ, मैं इसका क्या करूं? मेरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, और मैं ये एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, अदलिया के ऊपर मेरा पूरा भरोसा है और अभी भी है, और चीफ जस्टिस साहब मुझे यकीन है वो मुझे इंसाफ दिलाएंगे। प्लीज़ आप इसके ऊपर एक्शन लें, नोटिस लें और मेरा केस लें।
अच्छा, वो जो रजिस्ट्रार थे जिनके ऊपर निकाह का कह रहे थे, जो कह रहे थे मैंने नहीं पढ़ाया निकाह और मेरा सिर्फ अंगूठा इस्तेमाल किया गया है, तो वो अपने बयान पे अब भी कायम है या क्या हुआ फिर?
देखिए, जब तक बच्ची माइनर थी, पेपर्स के अंदर माइनर थी, उन्हें खौफ था। वो यही कहते थे कि जनाब मैंने तो ये निकाह पढ़ाया ही नहीं, और मेरा एक साइन स्टैम्प इस पेपर के ऊपर डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर यूज़ हुए हैं, और वो लॉयर जो है उसने 4-5 ऐसे डॉक्यूमेंटेशन उसके पास और भी हैं निकाह के।
अब उन्होंने अपना फैसला चेंज कर लिया।
अब उन्होंने आज कल से जब परसों जो ये रिपोर्ट आई थी कल मेडिकल की टेस्ट की, उसमें बच्ची की एज क्लोज टू 17 शो की गई, और
अच्छा, ये जिन्होंने एज 17 साल बताई, अच्छा पहली चीज तो ये कि अब उन्होंने रजिस्ट्रार साहब ने अपना स्टेटमेंट चेंज कर दिया, जो निकाह पढ़ाया था वो कह रहे मैंने पढ़ाया था,
मैंने आप वो कह रहे हैं जी मैंने पढ़ाया था, डंके की चोट पे पढ़ाया था, ठीक है,
ठीक है। और जो जिन्होंने 17 साल उम्र डिक्लेयर की उनको मुअत्तल कर दिया गया, सुना है, और लेकिन उनका फैसला मान लिया गया है।
उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है। और हैरत की बात है जी, यही तो मैं कह रहा हूँ, अगर आपने उन्हें मुअत्तल किया है और अदालत ने ये कहा है, मैंने ये चैलेंज किया था, कोर्ट ने कहा कि इसको आप ट्रायल कोर्ट के अंदर इसको जो है वो एक वो बोले वो आपको एक बेंच बना कर देंगे, 5 डॉक्टर्स होंगे, एक सर्जन होगा, और इसके ऊपर एक प्रॉपर बेंच बनेगा। वो बनने से पहले ही बच्ची को फ्री will देकर भेज दी गई, और बच्ची की एज 17 साल कैसे आपने मान ली? मैं यही पूछ रहा हूँ, मैं इन डॉक्यूमेंट्स का क्या करूँ?
इस वक्त उस दुआ ज़हरा के वालिद साहब बच्ची का बर्थ सर्टिफिकेट, अपना निकाहनामा, पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड, स्कूल के सर्टिफिकेट, तमाम डॉक्यूमेंट्स लेके बैठे हैं। और इनका ये कहना है मेरी कोई 18 साल या 14 साल या 13 साल से ऐसी प्लानिंग नहीं थी कि मेरी बेटी इस एज के अंदर कहीं चली जाएगी, अगवा हो जाएगी, भाग जाएगी, और मैं सारे जाली सब डॉक्यूमेंट्स अपनी डेट पे बने हुए हैं। और सिर्फ इनकी इतनी सी अपील है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इनको सुन लें एक दफा। इस वक्त हर वो बाप जिसकी बेटी 12, 13, 14 और 15 और 16, 17 साल की है, वो इस केस से बहुत ज़्यादा अटैच हैं और एक खौफ का शिकार है। हमारी दुआ है परवरदिगार आलम इस मसले को हल करें, इस बाप को जो पिछले 1.5 महीने से रोडों पर है इसका मसला हल हो, इसकी बेटी इससे मिले और जो भी सच है वो सामने आ जाए।
आप सब भी दुआ करें परवरदिगार आलम इस मसले को हल करें।